तो आ गए हम एक बार फिर से एक और वीडियो लेकर, लेकिन इस बार वीडियो में थोड़ा ट्विस्ट है। दोस्तों, आज मैं पहली बार आपके लिए एक टीवी horror शो का एक्सप्लेनेशन लेकर आया हूँ, जिसका नाम है मास्टर ऑफ horror. और आज मैं इस शो के पहले सीज़न के तेरहवें एपिसोड का एक्सप्लेनेशन करूँगा, जो कि वाकई में बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और सस्पेंस से भरा हुआ है। दोस्तों, इस टीवी शो के दो सीज़न है और टोटल 26 एपिसोड है। और अगर आप हमारी इस सीरीज़ को अच्छे व्यूज़ और लाइक देंगे तो हम ये कोशिश करेंगे कि इस सीरीज़ को आगे बढ़ाया जाए। तो दोस्तों, हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुरुआत में हम Christopher नाम के एक अमेरिकी आदमी को देखते हैं, जो कि बोट से Japan के किसी आइलैंड पर जा रहा था। ये आइलैंड उस ज़माने का रेड लाइट एरिया था, जहाँ पर समाज में रहने वाले कई तरह के लोग आया करते थे। जब Christopher बोट के रास्ते से उस आइलैंड पर पहुँच रहा था तो उन्हें पानी में पड़ी हुई एक प्रेग्नेंट लड़की की लाश दिखाई देती है, जो कि ये बताता है कि ये आइलैंड बहुत खतरनाक भी है। आइलैंड पर पहुंचने पर बोट में बैठे सभी लोग अपनी अपनी पसंद की लड़की चुन लेते हैं, लेकिन Christopher किसी और लड़की को यहाँ पर ढूंढ रहा था। फिर हम ये देखते हैं कि कई सारी लड़कियों के बीच में एक और लड़की भी है, जो कि बहुत ही चुपचाप एक अंधेरे कोने में बैठी हुई है और उसकी मास्टर उसके साथ बहुत ही ज़्यादा बुरा व्यवहार करती है। तभी वहाँ का एक आदमी Christopher से पूछता है कि उसे किस तरह की लड़की चाहिए, और फिर Christopher उसे बताता है कि वो Komomo नाम की एक लड़की को ढूंढ रहा है। लेकिन वो आदमी Christopher को ये कहता है कि यहाँ पर कोई भी Komomo नाम की लड़की नहीं है, जिसे सुनने के बाद में Christopher इस आइलैंड से जाने लगता है, लेकिन वापस जाने के लिए कोई भी बोट मौजूद नहीं थी, जिसके कारण से Christopher को इसी आइलैंड पर रुकना पड़ रहा था। वो आदमी Christopher को रात गुजारने के लिए एक लड़की भेजने को कहता है और Christopher उसी लड़की को चुनता है जो कि कोने में अकेली बैठी हुई थी। फिर वो लड़की जब रात के समय Christopher के पास आती है तो Christopher को पता चलता है कि उस लड़की का चेहरा एक तरफ से खराब है, जिसके कारण वो लड़की बहुत ही डरावनी दिख रही थी। वो लड़की Christopher से बातें करती है और उससे पूछती है कि उसके यहाँ पर आने का क्या कारण है, जिस पर Christopher उस लड़की को ये बताता है कि वो यहाँ पर कुछ समय पहले आया था। फिर उसकी मुलाकात इस आइलैंड पर Komomo नाम की लड़की से हुई थी, जो कि बहुत ही खूबसूरत थी, और Christopher ने उसे ये वादा किया था कि जब वो अगली बार यहाँ पर आएगा तो वो उससे यहाँ से लेकर जाएगा और उससे शादी भी करेगा। और Christopher उस लड़की को इस जिस्म फरोशी के धंधे से निकालने के लिए आया था, लेकिन यहाँ आने के बाद उसे ये पता चला कि Komomo नाम की यहाँ पर कोई भी लड़की नहीं है। Christopher की इस बात को सुनने के बाद में वो खराब चेहरे वाली लड़की Christopher से कहती है कि उसे Komomo के बारे में पता है वो उसे बताती है कि Komomo डेढ़ साल पहले मर चुकी है, उसने खुद को फांसी लगा ली, जिसे सुनने के बाद में Christopher बहुत ही दुखी होता है क्योंकि Komomo उसका इंतजार करते करते मर गई। और उस लड़की को ये पता चलता है कि Christopher वही है जिसके बारे में Komomo उससे बात किया करती थी। फिर Christopher उस लड़की से ये जानने की कोशिश करता है कि Komomo ने खुद को फांसी क्यों लगाई, जिसके जवाब में वो लड़की Christopher से कुछ नहीं कहती और उसे शांत करने की कोशिश करती है और उसे ये कहती है कि होनी को कोई नहीं टाल सकता। वो Christopher को शांत करके उसे आराम से सुलाकर उसे खुद की कहानी सुनाती है। वो Christopher को ये बताती है कि उसके माँ बाप बहुत ही ज़्यादा गरीब थे। उसके पिता को फेफड़े की गंभीर बीमारी थी और उसकी माँ एक दाई थी जो कि गांव में रहने वाली औरतों का अबॉर्शन किया करती थी। जब वो लड़की पैदा हुई तो उसके माँ बाप की हालत और ज़्यादा ख़राब हो गई। उनके पास खाने तक के लिए कुछ भी नहीं था, जिसके कारण उसके पिता ने अपनी बीमारी से परेशान होकर खुदकुशी कर ली। फिर उस लड़की को एक बौद्ध भिक्षु ने रखा, जिसके बाद में उसे जिस्म फरोशी के इस धंधे में बेच दिया गया। उसे इस आइलैंड पर लाया गया जहाँ पर उसने ये देखा कि यहाँ पर और भी कई सारी लड़कियाँ हैं। उसकी मुलाकात यहाँ पर Komomo से हुई, जो कि सबसे साफ दिल की लड़की थी। Komomo बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और नेक लड़की थी, जिसके कारण बाकी लड़कियां उसे पसंद नहीं करती थी। फिर एक दिन उनके मास्टर की कीमती अंगूठी खो गई और सभी लड़कियों ने Komomo से अपनी दुश्मनी निकालने के लिए उस पर चोरी का झूठा इल्ज़ाम लगा दिया, जिसके बाद उस मास्टर ने उन लड़कियों के साथ मिलकर उसे टॉर्चर करना चालू कर दिया। Komomo के शरीर पर गर्म अगरबत्तियां लगाई गई और उसके नाखूनों को सुई से निकाल दिया गया, लेकिन फिर भी Komomo ने कुछ भी नहीं बताया क्योंकि असल में उसने कुछ भी चुराया ही नहीं था। उसकी उंगलियों के सभी नाखूनों को एक एक करके निकाल दिया गया और उसकी उंगलियों में सुइयां घुसा दी गई, जिसके बाद में उसके मुंह में और उसके मसूड़ों पर भी सुइयां घुसाई गई। उसे बहुत ही ज़्यादा टॉर्चर किया गया, जिसके बाद में उसे एक पेड़ पर उल्टा लटका कर टॉर्चर किया गया। वो इतनी ज़्यादा दर्द में थी कि उसकी पेशाब निकल गई और उल्टा लटका होने के कारण उसकी पेशाब उसके मुंह से रिसती हुई ज़मीन पर गिरी। Komomo को इतना टॉर्चर करने के बाद भी मास्टर को उसकी अंगूठी के बारे में कुछ भी पता नहीं चला और Komomo बस Christopher को याद करती रही कि अगर वो उसे यहाँ से ले जाता तो उसकी ये हालत नहीं होती। फिर बिगड़े चेहरे वाली वो लड़की जो कि Komomo के बहुत ज़्यादा करीब थी, वो उसे चुपके से पानी पिलाने गई तो उसने ये देखा कि दर्द से परेशान होकर Komomo ने खुद की ज़िंदगी ख़त्म कर ली है। Christopher को बिल्कुल भी विश्वास नहीं हो रहा था कि Komomo आत्महत्या कर सकती है। वो ये बिल्कुल भी मानने को तैयार नहीं था कि Komomo ने ऐसा किया। उसे लग रहा था कि वो लड़की झूठ बोल रही है और वो उससे सच कहने को कहता है, जिसके बदले में वो कहती है कि वो सच ना ही सुने तो ज़्यादा अच्छा है। फिर Christopher उससे जोर देता है कि वो उसे सब कुछ सच सच बताए, जिस पर वो लड़की उसे दूसरी कहानी सुनाती है।
वो Christopher को ये बताती है कि मास्टर की अंगूठी जब चोरी हुई थी और उसे ये पता चला था कि Komomo ने उसकी अंगूठी चुराई है। वो ये बताती है कि मास्टर की अंगूठी जब चोरी हुई थी तो उसे पता चला था कि Komomo ने उसकी अंगूठी चुराई है, जिसके बाद में उसने Komomo को बहुत टॉर्चर किया। वो Christopher को ये बताती है कि Komomo ने आत्महत्या नहीं की है, बल्कि वो तो वहाँ से हिल भी नहीं सकती थी। जब वो बिगड़े चेहरे वाली लड़की Komomo से मिलने गई तो उसने देखा कि Komomo बहुत ही ज़्यादा दर्द में है और तड़प रही है। उसने चुपके से Komomo को अपने मुंह से पानी पिलाया और उसका गला रस्सी से दबाकर उसे मार डाला ताकि उसे इस दर्द से छुटकारा मिले। वो भले ही नर्क में जाएगी लेकिन Komomo को स्वर्ग मिलेगा। इस लड़की की ये कहानी सुनने के बाद में Christopher उस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है, इतना कि वो उस पर थूक देता है, जिस पर वो लड़की Christopher से कहती है कि उसने Komomo के अच्छे के लिए ही ये सब किया, लेकिन फिर भी Christopher ये मानने को तैयार नहीं था कि Komomo मर चुकी है और वो लगातार उस लड़की से बहस किए जा रहा था। फिर तभी अचानक उसे उस लड़की के सिर में से एक अजीब सी आवाज़ आती है जो कि उस लड़की को सच कहने को कह रही थी, जिसके बाद में वो लड़की बहुत ही अजीब तरह से बिहेव करती है और फिर Christopher को एक और कहानी सुनाती है, जिसमें वो ये बताती है कि उसके माँ-बाप बहुत ही ज़्यादा गरीब थे। वो इतने गरीब थे कि भीख मांगकर अपना गुजारा करते थे। उनके पास में रहने के लिए अपना घर तक नहीं था। फिर वो एक गांव में पहुंचे जहां पर उसकी मां ने दाई का काम करना चालू कर दिया और ऐसी औरतों के बच्चों को गिरवाने लगी जिन्हें उनका बच्चा नहीं चाहिए था। उसके पिता बहुत ही ज़्यादा शराब पीते थे और उसकी माँ को अक्सर पीटा करते थे। फिर जब उसका जन्म हुआ तो उसकी माँ ने उसे ठीक उसी तरह से नदी में बहा दिया जिस तरह से वो बाकी सभी बच्चे को बहाया करती थी। लेकिन वो छोटी सी बच्ची दो दिन तक जिंदा रही और उसकी माँ को एक पेड़ में अटकी हुई मिली, जिसके बाद उसने उस बच्ची को पालने का फैसला किया। वो बच्ची उसकी माँ की मदद करती थी और बच्चों को नदी में बहाकर आती थी। उसके परिवार की गरीबी के कारण एक बौद्ध भिक्षु ने उसे फिजिकली अब्यूज़ किया और उसके खुद के पिता ने भी उसके साथ में बहुत ही गंदी हरकत की, जिसके कारण उस लड़की ने अपने ही पिता को अंधेरे में मार डाला। वो लड़की Christopher को अपनी कहानी बता ही रही थी कि तभी अचानक वो अजीब से बिहेव करने लगती है। उसके सिर में से एक हाथ बाहर आने लगता है जिसकी आंखें और मुंह दोनों था। उसके मुंह से वही अंगूठी निकलती है जिसे चुराने का इल्ज़ाम Komomo पर लगाया गया था। Christopher इस अजीब से हाथ को देखकर बहुत ही ज़्यादा डर जाता है कि आखिरकार ये लड़की क्या है, जिसके बाद वो लड़की Christopher को ये बताती है कि ये उसकी जुड़वा बहन है जो कि हमेशा उसके शरीर से जुड़ी हुई रहती है और इसकी इस जुड़वा बहन के बारे में उसके अलावा सिर्फ उसकी माँ को पता था। उसके सिर से जुड़ी ये जुड़वा बहन हमेशा उससे बातें करती थी और उसने ही उसके पिता को मारने के लिए कहा। उसकी ये शैतान बहन कीमती चीज़ों को पसंद करती थी और उसी ने उसके मास्टर की अंगूठी को चुराकर चोरी का इल्ज़ाम Komomo पर लगाने को कहा।
उसने ही उसे Komomo को मारने के लिए कहा क्योंकि वो Komomo को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी। Christopher ने उस लड़की को ये बताया था कि उसे Komomo में अपनी छोटी बहन दिखाई देती है और इसी बात को लेकर वो शैतानी इविल लड़की Christopher को अपनी बहन का दृश्य दिखाती है, जो कि Christopher की ही वजह से मारी गई थी। फिर Christopher उस इविल लड़की से परेशान हो जाता है और अपनी गन से उस पर फायर करता है, जिससे वो मरती नहीं है बल्कि वो Komomo में बदल जाती है, जिसके बाद में वो Komomo पर भी गोली चलाता है और इस बार Komomo उससे कहती है कि उसने उसका इंतज़ार किया और वो उसी समय मर जाती है। फिर सीन कट होता है और हम देखते हैं कि Christopher Japan की ही जेल में है, जहां पर जेलर उसे खाना और पानी देकर चला जाता है। उस पानी की बाल्टी के अंदर Christopher को एक बच्चे का भ्रूण दिखता है, जिसे वो अपने बच्चे के जैसे लोरी सुनाता है, क्योंकि अब Christopher पागल हो चुका था और वो उस बाल्टी को लोरी सुनाता सुनाता सो जाता है। और फिर हम ये देखते हैं कि Komomo और Christopher की छोटी बहन उसके पास में ही खड़ी है, जिसके बाद में ये कहानी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों, आप ये समझ ही चुके होंगे कि स्टोरी में जो भी चल रहा था वो बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं था। Christopher एक अमरीकी आदमी था जो कि Japan के एक आइलैंड पर अपने खोए हुए प्यार को लेने आया था, लेकिन उस आइलैंड पर पहुंचने के बाद में उसे ये पता चलता है कि वहाँ पर कोई भी Komomo नाम की लड़की नहीं थी। फिर वो उस आइलैंड पर रुकता है और एक दूसरी लड़की को अपनी दास्तां सुनाता है, जो कि Christopher को Komomo की मौत के बारे में बताती है, लेकिन Christopher उसकी बात का ज़रा भी विश्वास नहीं करता। वो फिर उसे दूसरी कहानी सुनाती है, लेकिन फिर एक बार Christopher उसे झूठ मानता है और ऐसे करते करते वो लड़की Christopher को कई सारी कहानियाँ सुनाती है, लेकिन क्या सच था क्या नहीं ये तो कोई भी नहीं जानता था। कौन थी वो शैतानी लड़की और वो Christopher से क्या चाहती थी? तो मैं आपको बताता हूँ इस लड़की के बारे में। असल में ये कोई लड़की थी ही नहीं और इसकी सुनाई गई सारी कहानियाँ गलत थी। ये लड़की एक सुपरनेचुरल औरत थी जिसे जापानी लोक कथाओं में फुताकुची ओना या दो मुंह वाला राक्षस कहा जाता है, जो Komomo का बदला Christopher से लेने आई थी। क्योंकि Christopher जब Komomo से पिछली बार मिला था तो वो उसे प्रेग्नेंट करके चला गया था और वो उससे ये वादा करके गया था कि वो उसे यहाँ से जरूर ले जाएगा। Komomo Christopher का इंतजार करती रही, लेकिन वो नहीं आया और उसने अपना बच्चा गिरवा दिया और खुद ने भी आत्महत्या कर ली, जैसा कि उस लड़की ने Christopher को शुरुआत में बताया था। अब यहाँ पर ये बताया गया था कि इस आइलैंड पर धंधा करने वाली रहती है जिसे चारों तरफ से शैतानों ने घेर रखा है। और जब Christopher यहाँ पर वापस आया तो सारी चीज़ें कुछ इस तरह से हुई कि Komomo का कातिल Christopher को बना दिया गया, जिसकी सज़ा उसे मिल गई और वो लड़की थी ही नहीं जो कि Christopher को मिली थी और जिसने उसे सारी कहानियाँ सुनाई थी।
तो दोस्तों, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें और अगर आप ये चाहते हैं कि मैं मास्टर ऑफ horror सीरीज़ के और भी वीडियोस बनाऊं तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें ताकि मुझे पता चले कि आगे भी और वीडियो बनना चाहिए या नहीं।